आखिर क्यों हंस ने लगा मेघनाद का कटासिर? महर्शी वालमी की द्वारा रचित हिंदू धर्मग्रंत रामायन में उल्लेख मिलता है कि रावन के बेटे का नाम मेघनाद था, उसका एक नाम इंद्रजीत भी था, दोनों नाम उसकी बहादुरी के लिए दिये गए थे, दरसल मेघनाद, इंद्रपर जीत हासिल करने के बा श्रीराम और लक्षमन को मारना चाहता था, एक युद्ध के दौरान उसने सारे प्रैत्न किये लेकिन वह विफल रहा, इसी युद्ध में लक्षमन के घातक बानों से मेघनाद मारा गया, लक्षमन जी ने मेघनाद का सिर उसके शरीर से अलग कर दिया, उसका सिर श्रीरा के आगे रखा गया उसे वानर और रीच देखने लगे तब श्रीराम ने कहा इसके सिर को संभाल कर रखो दरसल श्रीराम मेघनाद की मृत्यू की सूचना मेघनाद की पत्नी सुलोचना को देना चाहते थे उन्होंने मेघनाद की एक भुजा को बान के द्वारा मेघनाद के म पहल में पहुचा दिया। वह भुजा जब मेघनाद की पत्नी सुलोचना ने देखी तो उसे विश्वास नहीं हुआ कि उसके पती की मृत्यू हो चुकी है। उसने भुजा से कहा अगर तुम वास्तव में मेघनाद की भुजा हो तो मेरी दुविधा को लिखकर दूर करो। सुलोचना का इतना कहते ही भुजा हरकत करने लगी। तब एक सेविका ने उस भुजा को खड़िया लाकर हात में रख दी। उस कटे हुए हात ने आंगन में लक्षमन जी के प्रशंसा के शब्द लिख दिये। अब सुलोचना को विश्वास हो गया कि युद्ध में उसक का पती मारा गया है। सुलोचना इस समाचार को सुनकर रोने लगी। फिर वह रत में बैठकर रावन से मिलने चल पड़ी। रावन को सुलोचना ने मेगनात का कटा हुआ हात दिखाया और अपने पती का सिर मांगा। सुलोचना रावन से बोली कि अब में एक पल भी के सिर के साथ लेकर आता हूँ। लेकिन सुलोचना को रावन की बात पर विश्वास नहीं हुआ। तब सुलोचना मंदोदरी के पास गई। तब मंदोदरी ने कहा तुम राम के पास जाओ। वह बहुत दयालू है। सुलोचना जब राम के पास पहुची तो उसका परिच पतिष्य विभीशन ने करवाया, सुलोचना ने राम से कहा, है राम में आपकी शरण में आई हूँ, मेरे पती का सिर मुझे लोटा दे, ताकि मैं सती हो सकूँ, राम सुलोचना की दशा देख कर दुखी हो गए, उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे पती को अभी जीवित कर दे मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि आपके दर्शन हो गये मेरा जन्म सार्थक हो गया अब जीवित रहने की कोई इच्छा नहीं राम के कहने पर सुग्रीव मेघनाद का सिर ले आए लेकिन उनके मन में यह आशंका थी कि कि मेघनाद के कटे हाथ ने लक्षमन का गुणगान क कैसे किया सुग्रीव से रहा नहीं गया और उन्होंने कहा में सुलोचना की बात को तभी सच मानूंगा जब यह नर्मुंध हसेगा सुलोचना के सतीत्व की यह बहुत बड़ी परीक्षा थी उसने कटे हुए सिर से कहा हे स्वामी जलदी हंसिये वरना आपके हाथ ने जो लिखा है उसे ये सब सत्य नहीं मानेंगे इतना सुनते ही मेघनाद का कटा सिर जोड़ जोड़ से हंसने लगा इस तरह सुलोचना अपने पती की कटा हुए सिर लेकर चली गई